हाय गाइस यार तो आज पता है क्या हुआ? मेरा बड़ा मूड था यार कि ना कुछ मज़ेदार सा सैंडविच खाया जाए, Sev puri आलू टिक्की सैंडविच बना के ना मतलब मज़े ली जाए। लेकिन पता है क्या हुआ यार, घर में ब्रेड ही नहीं थी। मैंने यार बहुत ढूंढा और ब्रेड बिल्कुल नहीं मिली। तो मैं ना बाहर गई और नई ब्रेड लेके आ गई। लेकिन अब तो मुझे पता हुआ क्या, यार जब मैं वापस आई ना तो देखा ब्रेड ना फ्रिज के कोने में कहीं छुप के पड़ी थी। तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है तो कमेंट्स में बताना। अच्छा यार, तो ना मैं तुम्हें अब बताती हूँ कि मैंने किया क्या। यार मैंने ना दो ब्रेड के स्लाइस लिए, उस पर बटर लगा दिया, ठीक है। फिर ना एक स्लाइस पे मैंने ना हरी चटनी लगाई, उस पर रख दिया अपना फेवरेट येलो चीज़ स्लाइस है। उसमें ना छोटे से जो सॉल्टिश तरह के बिस्किट्स होते हैं ना, क्रैकर्स, वो रख दिए चार, ठीक है। उसके बाद उस पर आलू टिक्की रखी, फिर हरी चटनी और यार ये मेरी फेवरेट इमली चटनी मैंने डाल दी। यार इसके बाद ना मैंने इसको थोड़ा चाट स्टाइल बना रही हूँ ना सैंडविच, तो यार मैंने ना इस पर Sev वगैरह डाल दिए थे और ना टमाटोज़ और अनियंस और सब चीज़ें डालनी थी। ये मुझे बताओ यार तुम्हारे घर में टमाटर किस किस को नहीं पसंद है? जैसे ना मेरे घर में ना मेरी मम्मा कहती हैं कि अगर वो कुक्ड नहीं है ना तो टमाटर उन्हें बिल्कुल नहीं चाहिए। <laughs> तो अगर तुम भी मेरी मम्मा की तरह हो ना और तुम्हें टमाटर नहीं पसंद तो कमेंट्स में रेड हार्ट बनाना। यार तो अब कहने को ना मैं इस सैंडविच को तवे पे भी सेक सकती थी, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना इसे सैंडविच मेकर में बनाया जाए यार, कोई लुक शुक तो निकलनी चाहिए ना चीज़ की, जब बना रहे हैं तो लगना चाहिए ना रेस्टोरेंट से आया है। तो फिर मैंने ना इसको सैंडविच मेकर में रखा और जब ये निकला यार बहुत ही प्यारा लग रहा था। मैंने कहा यार इसको ना और टेस्टी बनाते हैं। तो जो सब चीज़ें हमने Sev, चटनियाँ और टमाटर प्याज वगैरह सैंडविच के अंदर डाले थे ना, मैंने ऊपर से भी डाल दिए। और यार ये बहुत ही मज़े का टेस्टी सैंडविच बना था और जो सब्जियों की और Sev की क्रंचीनेस थी ना, उसने इसको टेस्ट ना मतलब डबल अच्छा कर दिया। मुझे तो ये सैंडविच बहुत अच्छा लगा। तुम्हें रेसिपी अच्छी लगी हो ना तो कमेंट्स में जाके ग्रीन हार्ट बनाना, वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब।